जिस प्रकार का प्राणघातक हमला टीएमसी के गुंडों ने किया है वो बहुत निंदनीय है, उसको स्वीकार नहीं किया जा सकता। bengal वो धरती है जहां के कण कण के ऊपर मां काली की पूजा की जाती है। bengal वो धरती है जहां चैतन्य महाप्रभु ने जन्म लिया था, जहां पर बंकिम चंद्र चटर्जी, रविंद्रनाथ टैगोर, स्वामी विवेकानंद, महर्षि अरविंद घोष जैसे महान संत हुए हैं। आज उस धरती के ऊपर mamata banerjee ने चंद मुस्लिम वोटों की खातिर जिस प्रकार का हिंदू विरोधी वातावरण बना दिया है वो बहुत दुर्भाग्यपूर्ण है। हमारे काली पूजा के पंडालों पर हमले होते हैं, मूर्तियों का अपमान किया जाता है, हिंदू संगठनों के कार्यकर्ताओं को प्रताड़ित किया जाता है, कार्यकर्ताओं को जिंदा तक जला दिया जाता है टीएमसी के गुंडों के द्वारा। mamata banerjee, देश की जनता तुम्हारे इस अत्याचार को किसी हालत में स्वीकार नहीं करेगी, इसका भरपूर विरोध हम करते हैं। mamata banerjee को मैं चेतावनी देना चाहता हूं, वो अविलंब अपनी पार्टी के गुंडों के द्वारा किए गए इस अक्षम्य अपराध के लिए क्षमा याचना करें, पूरे देश से माफी मांगे, अन्यथा विश्व हिंदू परिषद को mamata banerjee के विरोध में राष्ट्रव्यापी आंदोलन करना पड़ेगा। पूरे देश की जनता, यहां तक कि bengal की जनता भी आज तुमसे दुखी हो गई है, तुमको मुंहतोड़ जवाब देगी। लेकिन तुमको यह समझ लेना चाहिए, चंद मुस्लिम वोटों की खातिर हिंदू समाज पर किए गए अपमान को आज देश किसी हालत में स्वीकार नहीं करेगा।